हेलो बच्चों, कैसे हो? बच्चों आज हम reactivity series of metals discuss करते हैं। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखें। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। Reactivity series of metals क्या होती है? ये एक ऐसी सीरीज़ है मेटल्स की जिसमें मेटल्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग अरेंज किया गया है। ठीक है, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, ये एक ऐसी सीरीज़ है मेटल्स की जिसमें मेटल्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग अरेंज किया गया है। ठीक है, तो इसी की, इसी को reactivity series of metals कहते हैं। ठीक है, ये सीरीज़ काफ़ी हेल्पफुल है काफ़ी रिएक्शंस में जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट होती है। ज़्यादा reactive metal less reactive metals को डिस्प्लेस करता है। ठीक है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैं अभी आपको बताऊंगा कि सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा मेटल है और सबसे कम रिएक्टिव मेटल कौन है इस सीरीज़ में। ठीक है, तो सबसे पहले है इस सीरीज़ में जो मेटल है उसका नाम है पोटेशियम। ठीक है, इसके बाद आता है सोडियम, उसके बाद आता है कैल्शियम, उसके बाद आता है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के बाद आता है एल्युमिनियम, ठीक है, एल्युमिनियम के बाद आता है जिंक, जिंक के बाद आता है आयरन, आयरन के बाद आता है कोबाल्ट, कोबाल्ट के बाद आता है निकल, निकल के बाद आता है टिन। ठीक है, टिन के बाद आता है हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन के बाद आता है कॉपर। बाकी एलिमेंट्स मैं यहाँ पर लिखता हूँ। कॉपर के बाद आता है मरकरी, मरकरी के बाद आता है सिल्वर और लास्ट आता है गोल्ड। ठीक है, अब ये पोटेशियम जो है ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ मोस्ट रिएक्टिव, ठीक है। ये जो गोल्ड है लास्ट है, ये है लीस्ट रिएक्टिव। इस सीरीज़ में ये सबसे कम रिएक्टिव है, ठीक है बच्चों। ये आपने जो सीरीज़ लिखनी है आपने सीधी लिखनी है नीचे के लिए। मुझे यहाँ पे स्पेस नहीं थी इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है। ये कॉपर के बाद मरकरी आता है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। आपने इस सीरीज़ को सीधा लिखना है नीचे के लिए। अब ये मेटल जो है इनकी रिएक्टिविटी हाइड्रोजन से ज़्यादा है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि मोर रिएक्टिव देन हाइड्रोजन, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन से नीचे जो मेटल्स हैं कॉपर, मरकरी, सिल्वर, गोल्ड, ये हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि लेस रिएक्टिव देन हाइड्रोजन, ठीक है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, इस सीरीज़ में सबसे ज़्यादा रिएक्टिव पोटेशियम है, उसके बाद सोडियम, फिर calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, cobalt, nickel, tin. ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है रिएक्टिविटी का, ठीक है। ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है रिएक्टिविटी का। इसमें पोटेशियम सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, गोल्ड लीस्ट रिएक्टिव है इस सीरीज़ का, ठीक है। ये एलिमेंट्स जो हाइड्रोजन से ऊपर हैं ये हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव हैं, और ये एलिमेंट्स जो हाइड्रोजन से नीचे हैं ये हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव हैं, ठीक है। रिएक्टिविटी सीरीज़ क्या होती है आइए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ।
A series obtained by arranging metals according to decreasing order of reactivity is called as reactivity series of metals. ठीक है बच्चों, वही है जो मैंने बताया था, एक ऐसी सीरीज मेटल्स की जो डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बनाई गई हो, उस सीरीज को reactivity series of metals कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये था reactivity series of metals के बारे में। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।